हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं weekly directional iron condor strategy. Well, ये सुन के ही आपको थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा कि आयरन कॉन्डोर और directional, how is it possible? Because हमें मालूम ही है कि आयरन कॉन्डोर एक एक्चुअली नॉन डायरेक्शनल स्ट्रेटजी होती है, जहां पे अगर मार्केट एक पर्टिकुलर रेंज में क्लोज हो जाती है हमें बहुत ज्यादा अच्छा पैसा बनता है। बट हम यहाँ पे आयरन कॉन्डोर को डायरेक्शनल चलाने वाले हैं, जहां पे अगर मार्केट एक तरफ की मूव कर जाएगी हमें बहुत ज्यादा अच्छा पैसा बनेगा। वेल, अब ये चीज कैसे रहने वाली है, आपको इसके लिए पूरी वीडियो ये देखनी पड़ेगी, आपको डेफिनेटली समझ आ जाएगा। सो, जो भी नए ट्रेडर हैं जिनको नहीं मालूम आयरन कॉन्डोर क्या होता है, बस थोड़ी सी पेशेंस रखिए। अभी आपको कुछ टाइम में मैं आपको लाइव डिप्लॉय करके दिखा दूंगा कि आयरन कॉन्डोर क्या होता है। एंड यही सेम आयरन कॉन्डोर को हम डायरेक्शनल कर देंगे ताकि एक तरफ की मूव हो जाएगी, या तो ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ, जिससे अगर मार्केट एक तरफ कंटिन्यूसली मूव करती है हमें बहुत ज्यादा अच्छा पैसा बनता है। अब ये पूरी वीडियो में मैं सबसे पहले आपको रूल्स बताऊंगा, इसके मैं आपको लॉजिक बताऊंगा एंड उसके बाद मैं आपको दो अलग-अलग सिचुएशन दिखाऊंगा, एक प्रॉफिट की एक लॉस की, ताकि वो दोनों सिचुएशन देख के आपको थोड़ा समझ आ जाएगा कि लाइव मार्केट में ये कैसे वर्क करने वाली है। तो सबसे पहले देख लेते हैं इसके रूल्स। वेल, ये हम बैंक निफ्टी में ट्रेड करने वाले हैं, जिसमें आपको five out of the money call and put option sell करना है। इसका मतलब होता है जिस लेवल पे मार्केट चल रही है एट द मनी, उससे पांच पांच स्ट्राइक दूर आपको call and put option sell करना है। मतलब अगर 40,000 पे बैंक निफ्टी चल रही है, देन 40,500 का आप कॉल ऑप्शन सेल करेंगे एंड 39,500 का आप पुट ऑप्शन सेल करेंगे, जिसमें आपको बाय करना है eight strike price out of the money call and put option. मतलब वही सेम एग्जांपल, 40,000 का अगर मान लो चल रहा है bank Nifty at the money, तो 40,800 का आप कॉल ऑप्शन बाय करेंगे एंड 39,200 का आप पुट ऑप्शन यहाँ पे बाय करेंगे। एंट्री टाइम हमारी रहेगी थर्सडे को 11:15 AM। Well, bank Nifty की वीकली एक्सपायरी वेडनेसडे को होती है, तो उसके अगले ट्रेडिंग सेशन पे थर्सडे पे 11:15 पे हम अपनी ट्रेड डिप्लॉय करेंगे एंड हम ये एग्जिट करेंगे वेडनेसडे को 2:50 PM। कैपिटल रिक्वायर्ड है इसमें सिक्सटी थाउजेंड रुपीज। वेल, इससे कम ही लगने वाली है, बट फिर भी थोड़ा एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए मैंने ये रखा है, जिसमें एडजस्टमेंट हम सिर्फ एक ही करने वाले हैं, उससे ज्यादा नहीं। अब ये सिंपल से रूल्स हैं, यही सेम रूल्स के साथ मैं आपको दो अलग-अलग सिचुएशन दिखाता हूँ प्रॉफिट लॉस की, ताकि आपको फुल क्लियर कट समझ आ जाएगा ये स्ट्रैटेजी के बारे में। सो, मैं आ गया हूँ Algo Test के प्लेटफॉर्म पे। गाइस, अगर अभी तक आपने लॉग इन नहीं किया है, मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट जाके इसमें आप लॉग इन कर सकते हैं। अब इसके सिमुलेटर सेक्शन में चलते हैं एंड सबसे पहला जो एग्जाम्पल हम देखने वाले हैं वो है सेवेंथ ऑफ अगस्त की एक्सपायरी। तो अब सेवेंथ ऑफ अगस्त की एक्सपायरी के लिए अब यहाँ पे मैं एंटर करूंगा फर्स्ट ऑफ अगस्त को। वेल, अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो सबसे मेरे पास रिसेंट डेटा यही है जो मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ। अब एंट्री टाइम जैसे मैंने बताया 11:15 AM ही रहने वाली है। वेल, इसका सिंपल सा लॉजिक ये है कि 11 बजे तक मार्केट थोड़ी सी सेटल डाउन हो जाती है एंड जब मार्केट सेटल हो जाएगी तो ही हम इसमें ट्रेड करने वाले हैं। अब इसमें एट द मनी चल रहा है 51,800, सो इसके 500 500 पॉइंट दूर हम यहाँ पे पहले call and put option sell करेंगे। तो 58,900 से 1 2 3 4 5, तो ये 52,300 ये मैंने किया सेल।
एंड उसके बाद और तीन स्ट्राइक प्राइस, एक दो तीन, तो ये मैंने किया बाई। तो एट द मनी से फाइव स्ट्राइक प्राइस दूर हमने सेल किया एंड एट स्ट्राइक प्राइस दूर हमने बाई किया। एंड वही सेम चीज हमें पुट ऑप्शन में भी करनी है, एक दो तीन चार पांच, ये मैंने किया सेल एंड छह सात आठ, तो वापस वही चीज की। एंड ये अब एक परफेक्ट आयरन कॉन्डोर बन चुका है, जहां पे मैक्स प्रॉफिट आप देखिए टू थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज है, मैक्स लॉस टू थाउजेंड टू हंड्रेड सिक्सटीन है, अप्रॉक्स मार्जिन आपका थर्टी फाइव थाउजेंड लग रहा है and overall break even and आपकी प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट दी हुई है। अभी तक ये एक नॉन डायरेक्शनल स्ट्रेटजी है, जहां पे अगर मार्केट ये ग्रीन टेंट में रह जाती है हमें यहाँ पे अच्छा पैसा बनता है, लेकिन अगर मार्केट बाहर जाती है इस ग्रीन टेंट के देन हमें यहाँ पे थोड़ी दिक्कत है एंड हमें यहाँ पे लॉस हो सकता है। बट अभी यही सेम नॉन डायरेक्शनल स्ट्रेटजी को हम इसको हम डायरेक्शनल करने वाले हैं, वो अभी मैं आपको दिखाता हूँ। अब ना इसको मैं एक बार फॉरवर्ड टेस्ट करता रहता हूँ एंड उसके साथ साथ ही मैं आपको एडजस्टमेंट भी बताऊंगा, इसका लॉजिक भी बताऊंगा, ताकि आपको फुल क्लियर कट समझ आ जाए। अब इसको फॉरवर्ड टेस्ट करते हैं एंड देखते हैं। Exactly nine twenty fifth of August Monday का दिन, मार्केट अब फॉल की है नीचे की तरफ, हमारे ब्रेक इवन के काफी ज्यादा बाहर आ चुकी है। बट इसका ब्यूटी यही है ना आयरन कॉन्डोर की, कि मार्केट इतना ज्यादा फॉल कर गई है बट फिर भी हमें सिर्फ हजार रुपए का नुकसान हो रहा है, तो इतनी इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे हम एडजस्टमेंट करेंगे। वेल एडजस्टमेंट बहुत ज्यादा सिंपल है, जो दोनों सेल लेग्स हैं उनको आप कर देंगे close and at the money जो अभी मार्केट चल रही है फिफ्टी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, इसका कॉल एंड पुट ऑप्शन हम सेल कर देंगे। अगर यहाँ से मार्केट कंटिन्यूसली फॉल करती है हमें seven thousand six forty four rupees का प्रॉफिट होने वाला है। एंड अगर मार्केट यहाँ से रिवर्स होती है ऊपर की तरफ जाती है हमें लॉस काफी ज्यादा हो सकता है। सो अब यहाँ पे दो सिचुएशन है, अगर मार्केट कंटिन्यूसली फॉल करेगी हमें यहाँ पे पैसा बन जाएगा सात हजार छह सौ रुपए, हमें कुछ नहीं करना है। दूसरी सिचुएशन ये है कि अगर मार्केट रिवर्स होती है, मार्केट ऊपर की तरफ आती है एंड जो ऊपर की तरफ का ब्रेक इवन है फिफ्टी थाउजेंड एट फिफ्टी फाइव, अगर मार्केट ऊपर की तरफ के ब्रेक इवन पे आएगी हम वहां पे तुरंत अपनी ट्रेड क्लोज कर देंगे, हम और ज्यादा वेट नहीं करेंगे। बस यही दो चीजें हमें करनी है। अब आपको इसमें यह भी डाउट आ सकता है कि व्हाट इफ अगर मार्केट बहुत बड़ा गैप अप हो जाए। वेल अगर मार्केट बहुत ज्यादा बड़ा गैप अप हो जाता है तो भी आपको बहुत ज्यादा इससे बड़ा लॉस नहीं होने वाला है, चार से पांच हजार का मैक्सिमम लॉस होगा। लेकिन ना ये बात आपको खुद समझनी पड़ेगी कि हम एक आयरन कॉन्डोर यहाँ पे स्ट्रेटजी डाल रहे हैं जहां पे हमें ऑलरेडी रेंज बहुत ज्यादा बड़ी बड़ी मिल रही है। एंड अब अगर मार्केट ड्रास्टिकली एक तरफ फॉल करती है या तो ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ, एंड अगर वो ब्रेक इवन के बाहर जा रही है, इसका मतलब डेफिनेटली मार्केट या तो बुलिश है या बेरिश है, जिसकी वजह से वो हमारे ब्रेक इवन के बाहर जा रही है। एंड इस बात की ज्यादा हाई प्रोबेबिलिटी है कि अगर मार्केट ब्रेक इवन के बाहर गई है देन मार्केट डायरेक्शनल हो सकती है। एंड अगर मार्केट डायरेक्शनल हो जाएगी या तो ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ, हमें बहुत जबरदस्त पैसा बनने वाला है। बस यही सिंपल लॉजिक के साथ मैं ये स्ट्रेटजी आपको समझा रहा हूं जिसमें ये हाई प्रोबेबिलिटी है। वेल अब ये कोई होली ग्रेल नहीं है, ऐसा नहीं है कि हंड्रेड परसेंट की मतलब मैं आपको कोरे कागज पर लिख के दे दूं आपको लॉस नहीं होगा। लॉस आपको हो सकता है बिकॉज अगर मार्केट रिवर्स होगी हमें लॉस हो सकता है।
बट इस बात की कितनी प्रोबेबिलिटी है कि पहले हमने ऑलरेडी रेंज बनाई है, मार्केट वो पहले रेंज ब्रेक करेगी, उसके बाद मार्केट थोड़ी डायरेक्शनल जाएगी एंड फिर मार्केट रिवर्स होगी। ऐसा कितनी बार होता है वो आप खुद ही एक बार ट्रेडिंग चार्ट पे जाइए, उसको बैक टेस्ट करिए, आपको समझ आ जाएगा। तो अब इसको मैं वापस फॉरवर्ड टेस्ट करता हूं एंड देखते हैं। Exactly two fifty seventh of August Wednesday का दिन हमें seven thousand six thirty seven rupees मिल रहे हैं। यहाँ पे हमें प्रॉफिट में हमने क्लोज किया है एंड अब हम यहाँ पे अपनी ट्रेड क्लोज कर देंगे। बस यही सिंपल सी स्ट्रेटजी है जो मैंने आपको दिखा दी है, बहुत सिंपल सी एडजस्टमेंट है। अब ये तो प्रॉफिट की सिचुएशन थी, लेकिन ना ऐसा मैं कोई स्कैम नहीं चला रहा हूँ कि मैं आपको सिर्फ प्रॉफिट ही प्रॉफिट दिखाता रहा हूँ। मैं यही सेम एग्जाम्पल आपको एक लॉस का भी दिखा देता हूँ ताकि आपको ना थोड़ा समझ आ जाएगा दोनों ही एस्पेक्ट। वेल लकीली इसका जो पहला हफ्ता था वही यहाँ पे हमें लॉस वाला मिल गया था, तो इसलिए मैं आपको वही समझा देता हूँ। तो अब यहाँ पे डिप्लॉयमेंट डेट है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जुलाई की, जिसमें एक्सपायरी रहेगी thirty first of July and entry time वापस से हम इलेवन फिफ्टीन ही लेने वाले हैं। एट द मनी से फाइव स्ट्राइक प्राइस दूर कॉल एंड पुट ऑप्शन पहले सेल करेंगे। ये हमने किया fifty one two hundred sell and उसके बाद ये fifty one five hundred buy and उसके बाद वापस पुट ऑप्शन की तरफ एक दो तीन चार पांच ये हमने किया सेल एंड उसके बाद ये हमने किया बाई। तो अब वापस से ये परफेक्ट आयरन कॉन्डोर बन चुका है, जहाँ पे मैक्स प्रॉफिट मैक्स लॉस आपका हर चीज दी हुई है। बट हमें उसे घबराना नहीं है बिकॉज हम तो डायरेक्शनली चलाने वाले हैं ना ये। तो अब इसको वापस मैं फॉरवर्ड टेस्ट करता हूँ, वही सेम एडजस्टमेंट है। अगर मार्केट पूरे हफ्ता हमारे ग्रीन टेंट में रह गई, हमें कुछ नहीं करना है, हमें पैसा बन जाएगा। अगर मार्केट किसी एक तरफ के ब्रेक इवन के बाहर जाएगी देन हम वहां पे एडजस्टमेंट करेंगे एंड हम वो फिर स्ट्रेटजी डायरेक्शनली चलाने वाले हैं। अब इसको फॉरवर्ड टेस्ट करके देखते हैं। Exactly nine twenty five twenty ninth of July Monday का दिन मार्केट हमारे ब्रेक इवन के बाहर आ चुकी है ऊपर की तरफ। एंड ना अब ये अच्छी चीज हो गई बिकॉज हमें दोनों एग्जाम्पल मिल गए। इसके पहले वाले एग्जाम्पल में हमने बेरिश मार्केट का एग्जाम्पल देख लिया था एंड इस वीक के एग्जाम्पल में हमने बुलिश मार्केट का एग्जाम्पल देख लिया है। सो अब यहाँ पे मार्केट ऊपर की तरफ ब्रेक इवन के बाहर आई है तो हम यहाँ पे एडजस्टमेंट करेंगे। वापस से जो हमारी सेल लगे उसको हम कर देंगे क्लोज एंड वापस से एट द मनी यहाँ पे अब देखिए एट द मनी चल रहा है फिफ्टी वन एट हंड्रेड, इसका मैं call and put option sell कर दूंगा। अब इससे ये होगा कि अगर मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर रहती है मुझे कोई भी टेंशन नहीं है, फाइव थाउजेंड सिक्स एटी फोर का प्रॉफिट है। एंड जैसे ही मार्केट नीचे की तरफ ब्रेक इवन पे आएगी fifty one thousand six hundred and eleven, तुरंत वहां पे मैं अपनी ट्रेड क्लोज कर दूंगा और ज्यादा मैं होल्ड नहीं करूंगा। अब इसको वापस फॉरवर्ड टेस्ट करते हैं एंड देखते हैं। Exactly twelve twenty, twenty ninth of July Monday का दिन मार्केट हमारे नीचे की तरफ के ब्रेक इवन के बाहर आ चुकी है एंड हमें यहाँ पे लॉस हो रहा है four thousand eight sixty nine rupees and तुरंत अब हम यहाँ पे अपनी ट्रेड क्लोज कर देंगे। सो ना मैं आपको दोनों एग्जांपल दिखा दिए कि ऐसा जरूरी नहीं है हर बार कि मार्केट रिवर्स नहीं होगी, मार्केट रिवर्स हो सकती है, लेकिन ये बात की ज्यादा प्रोबेबिलिटी है कि अगर मार्केट आयरन कॉन्डोर को ब्रेक करती है या तो ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ, देन मार्केट थोड़ी डायरेक्शनल हो सकती है। उस चीज की ज्यादा यहाँ पे हाई प्रोबेबिलिटी होती है एंड हम यहाँ पे प्रोबेबिलिटी का ही तो गेम खेल रहे हैं ना, सिर्फ प्रोबेबिलिटी के बेसिस पे ही चल रहे हैं हम।
तो अब यहाँ पे ना मैंने आपको दोनों एग्जांपल दिखा दिए हैं। आई होप आपको दोनों एग्जांपल अच्छे से समझ आ गए हो, इसके रूल समझ आ गए हो। बस यही सिंपल सी स्ट्रेटजी है, इसको आप एक बार खुद जाके बैक टेस्ट करिए एंड इसका रिजल्ट देखिए ओवरऑल। एंड इसमें अब ऐसा नहीं कि आप बस यही सेम स्ट्रेटजी चला रहे हैं, वेल यही प्लेन वनीला स्ट्रेटजी आप चला सकते हैं, लेकिन ना इसमें आप भी खुद अपने और ट्वीक्स करके देखिए कि कैसे आप ये स्ट्रेटजी को थोड़ा और ज्यादा बेटर कर सकते हैं और अपना थोड़ा सा मिर्ची मसाला डाल के देखिए। एंड जो भी फिर आपको एडजस्टमेंट लगता है कि हाँ भाई ये तो किया जा सकता है, देन वो चीज आप मुझे इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए, देन उसको मैं भी खुद बैक टेस्ट करके देखूंगा। अगर मुझे रिजल्ट अच्छा आता है देन डेफिनेटली उसकी भी हम वीडियो बनाएंगे ताकि हम सभी की हेल्प हो जाए। तो गाइस बस यही था आज की वीडियो के बारे में। आई होप आपको ये स्ट्रैटेजी अच्छी लगी हो एंड कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिला हो इस वीडियो से। So thank you for watching the video with lots of patience. Let's meet in the next video then.